Hello friends, welcome to Sanskar studies. Friends, आज है 26 जुलाई 2020 और आज तक के जितने भी करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो डिस्कस करेंगे आज के सेशन में, ठीक है। शुरू करते हैं आज का सेशन। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, आईएसए समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला सत्तासीवां देश कौन सा बना है? देखिए, आईएसए क्या है तो इंटरनेशनल सोलर एसोसिएशन, ठीक है। इंटरनेशनल सोलर एसोसिएशन जो है, इस समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला देश जो सत्तासीवां देश है वो बना है निकारागुआ। निकारागुआ एक मध्य अमेरिका का देश है, ठीक है, मध्य अमेरिका का देश है जिसने हाल ही में आईएसए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन सौर ऊर्जा पर आधारित एक सहयोग संगठन है जिसका शुभारंभ भारत व फ्रांस द्वारा 30 नवंबर 2015 को पेरिस में किया गया, ठीक है। तो पेरिस में इसका उद्घाटन किया गया था या शुभारंभ किया गया था, ठीक है। और किसके द्वारा किया गया था? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो गुड़गांव में है, ठीक है। गुड़गांव में इसका हेडक्वार्टर है और इसकी स्थापना 2015 में की गई थी, ठीक है। और बात करें अगर निकारागुआ की, तो निकारागुआ सेंट्रल अमेरिका में एक देश है जिसकी कैपिटल क्या है? तो मैनागुआ। मैनागुआ कैपिटल है किसकी? निकारागुआ की। और यहाँ के राष्ट्रपति हैं डेनियल ओर्टेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में जलापूर्ति परियोजनाओं की आधारशिला रखी है? देखिए, हाल ही में प्रधानमंत्री जो हैं हमारे नरेंद्र मोदी, उन्होंने मिजोरम में मिजोरम में जलापूर्ति परियोजनाओं की आधारशिला रखी है, ठीक है। अब मिजोरम में ये जलापूर्ति योजनाओं की आधारशिला रखी है, तो देखिए मिजोरम की बात करें तो यहाँ की राजधानी क्या है? आइजोल। आइजोल मिजोरम की राजधानी है। देखिए, ये पूर्वोत्तर राज्य है मिजोरम, ठीक है। पूर्वोत्तर के जो सात राज्य हैं उनमें एक है मिजोरम। तो मिजोरम की राजधानी क्या है? आइजोल। और यहाँ के राज्यपाल हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई, ठीक है। पी एस श्रीधरन पिल्लई यहाँ के राज्यपाल हैं और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं जोराम थंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस देश ने मंगल के लिए अपना पहला स्वतंत्र मिशन ताइनवेन वन लॉन्च किया है? देखिए, जो ताइनवेन वन है ये लॉन्च किया गया है चीन के द्वारा। चीन के द्वारा मंगल ग्रह पर भेजा जाने वाला ये पहला स्वतंत्र मिशन है, ठीक है। स्वतंत्र मिशन कैसे? चीन इसे खुद डेवलप करके भेज रहा है, इसमें किसी भी बाहरी किसी भी अन्य देश का सहयोग नहीं है, ठीक है। तो चीन के द्वारा ये मिशन भेजा जा रहा है ताइनवेन वन, ठीक है।
अब बात करते हैं ताइनवेन वन की, तो 2020 चीनी मंगल मिशन एक चीनी मंगल ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर। देखिए इसमें तीन कैटेगरी होती हैं। हमारा जो भारत का मंगल मिशन था उसमें भी तीन थे, ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर, ठीक है। तो इसे राष्ट्रीय अंतरिक्ष विज्ञान केंद्र द्वारा संचालित किया जाएगा, यानी इसे कौन संचालित कर रहा है? तो चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बीजिंग में जिसका हेडक्वार्टर है, वो इसे ऑपरेट कर रहा है, ठीक है। बीजिंग में इसका हेडक्वार्टर है चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन का, जिसके द्वारा ये मिशन भेजा जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नई दिल्ली में वृक्षारोपण अभियान का शुभारंभ किसने किया है? देखिए नई दिल्ली में हाल ही में हमारे गृह मंत्री अमित शाह ने वृक्षारोपण अभियान 2020 की शुरुआत की है, ठीक है। इससे पहले अमित शाह के द्वारा ही C A P F, C A P F जो हमारी पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, जैसे बी एस एफ है, सी I S F है, सी आर पी एफ है, उनके साथ मिलकर भी वृक्षारोपण अभियान का शुभारंभ कर चुके हैं अमित शाह, ठीक है, जो हमारे गृह मंत्री हैं। तो सी ए पी एफ के साथ मिलकर पहले वृक्षारोपण अभियान शुरू कर कर चुके हैं अमित शाह, और इसके बाद में अभी दिल्ली में वृक्षारोपण अभियान 2020 को शुरू किया है अमित शाह ने, ठीक है। देखिए इस अभियान के तहत 10 राज्यों में अड़तीस, दस राज्यों के 38 जिलों में 6000 एकड़ जमीन में पौधारोपण किया जाएगा, ठीक है। तो इसके तहत 38 जिलों में 6000 एकड़ जमीन को पौधारोपण के लिए शामिल किया गया है और इसमें 6 लाख पेड़ लगाए जाएंगे, ठीक है। इसके पहले जो सी ए पी एफ के साथ मिलकर अमित शाह ने वृक्षारोपण अभियान शुरू किया था, उसके, उसके थ्रू सी आर पी एफ ने, किसने? सी आर पी एफ ने, सी आर पी एफ ने 20 लाख पौधे लगाए हैं, ठीक है। 20 लाख पौधे किसने लगाए हैं? सी आर पी एफ ने। तो वृक्षारोपण अभियान जो 2020 है उसकी दिल्ली में शुरुआत की है केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस आईएएस अधिकारी को ब्रिक्स मानद सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? देखिए ब्रिक्स एक संगठन है जिसमें मानद सलाहकार के रूप में भारत के आईएएस को नियुक्त किया गया है, उनका नाम है टीना डाबी। टीना डाबी को ब्रिक्स का मानद सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। ये भारत की आईएएस अधिकारी हैं, ठीक है। अब बात करें ब्रिक्स की, तो देखिए इसके 5 सदस्य देश हैं, 5 सदस्य। देखिए ब्रिक्स उभरती अर्थ, रा, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्थाओं के एक संघ का शीर्षक है, इसके घटक राष्ट्र ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिणी अफ्रीका। देखिए, इसका जो नाम पड़ा है ब्रिक्स, वो इन राष्ट्रों के नाम पर ही पड़ा है। जैसे ब्राजील का बी ले लिया, रूस का आर ले लिया, भारत का आई ले लिया, चीन का सी ले लिया और जो साउथ अफ्रीका है, ठीक है, उसका एस ले लिया, ठीक है। तो ब्रिक्स जो नाम पड़ा है वो इन देशों के शुरुआती ना जो इसका अल्फ़ाबेट है उसी के नाम पर पड़ा है ब्रिक्स। तो ब्रिक्स संगठन जो है इसकी स्थापना 2006 में की गई थी और इसके पांच सदस्य हैं। कौन कौन है? ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिणी अफ्रीका, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ब्रिक्स का मानद सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? तो टीना डाबी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन के लिए स्व परीक्षण प्रणाली शुरू करने की घोषणा की? देखिए, कोविड नाइन्टीन के लिए जो स्व परीक्षण प्रणाली शुरू करने की घोषणा की है वो उत्तर प्रदेश सरकार ने की है, ठीक है। उत्तर प्रदेश सरकार ने कोविड नाइन्टीन के लिए स्व परीक्षण प्रणाली शुरू करने की घोषणा की है। अब उत्तर प्रदेश में ये घोषणा किसके द्वारा की गई? तो उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं योगी, योगी आदित्यनाथ, उन्होंने ये घोषणा की है। इसके अलावा बात करें तो यहाँ के गवर्नर कौन है, राज्यपाल कौन है? तो आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं। और उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसने कोविड नाइन्टीन रोगियों को ट्रैक करने के लिए स्मार्ट रिस्ट बैंड लॉन्च किया है? देखिए, रिस्ट बैंड क्या है? जो कलाई पर पहना जा सके उसे रिस्ट बैंड अपन कह सकते हैं। तो स्मार्ट रिस्ट बैंड जो लॉन्च किया है कोविड नाइन्टीन रोगियों को ट्रैक करने के लिए, जिससे जो आम लोग हैं वो कोविड नाइन्टीन के रोगियों के संपर्क में आने से बच सके, ठीक है। तो ये लॉन्च किया है एम्स नागपुर ने। एम्स नागपुर ने एक ऐसा स्मार्ट डिवाइस लॉन्च किया है जिसके द्वारा कोविड नाइन्टीन के रोगियों को ट्रैक किया जा सकता है, ठीक है। ये जीपीएस प्रणाली पर काम करता है, ठीक है। इसकी जो ट्रैकिंग है वो जीपीएस प्रणाली पर काम करती है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमफिन का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? देखिए एमफिन तो माइक्रो फाइनेंस नाम, ये क्या है? तो माइक्रो फाइनेंस कंपनी है, उसका सीईओ, नया सीईओ नियुक्त किया गया है। किसे किया गया है? आलोक मिश्रा को। आलोक मिश्रा को माइक्रो फाइनेंस का नया सीईओ नियुक्त किया गया है। ये एक फाइनेंस कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर गुड़गांव में है, ठीक है। गुड़गांव में इसका हेडक्वार्टर है और इसका नया सीईओ आलोक मिश्रा को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस राज्य सरकार ने कौशल विकास के लिए आईआईटी रोपड़ के साथ समझौता किया है? देखिए आईआईटी रोपड़ ये कहाँ पे है? तो पंजाब में है और इससे जो स्किल डेवलपमेंट के लिए समझौता किया है वो पंजाब गवर्नमेंट ने ही किया है, ठीक है।
तो पंजाब गवर्नमेंट ने आईआईटी रोपड़ के साथ समझौता किया है किसके लिए? राज्य में स्किल डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, कौशल विकास के लिए आईआईटी रोपड़ से समझौता किया है। अब पंजाब की बात करें तो यहाँ की राजधानी क्या है? चंडीगढ़। चंडीगढ़ राजधानी है पंजाब की। और यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो कैप्टन अमरिंदर सिंह। कैप्टन अमरिंदर सिंह यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और यहाँ के राज्यपाल हैं वीपी सिंह बदनौर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डीआरडीओ ने कहाँ कोविड नाइन्टीन परीक्षण सुविधा की स्थापना की है? देखिए डीआरडीओ, तो इसकी फुल फॉर्म क्या है? Defence research and development organisation, ठीक है, जो किसके लिए काम करता है? हमारी एक तरह से रक्षा परिषद है ये, जो रक्षा परि डीआरडीओ है, ठीक है। तो इसने कोविड नाइन्टीन परीक्षण सुविधा कहाँ की स्थापना की है? तो वो की है लेह में। लेह में डीआरडीओ ने कोविड नाइन्टीन की परीक्षण सुविधा की स्थापना की है, ठीक है। देखिए डीआरडीओ के बारे में, तो इसकी फुल फॉर्म क्या है? Defence research and development organisation. DRDO की जो फुल फॉर्म है defence research and development organisation, इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। और इसका जो स्लोगन है, मोटो है, वो क्या है? बलस्य मूलम विज्ञानम, ठीक है, बलस्य मूलम विज्ञानम, ये इसका मोटो है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी, ठीक है। देखिए हाल ही में डीआरडीओ ने एक ऐसा ड्रोन भी विकसित किया है, ड्रोन भी विकसित किया है इंडियन आर्मी के लिए, जो काफ़ी स्मार्ट ड्रोन है, ठीक है, जिससे कि जो पहाड़ी क्षेत्र हैं उनमें निगरानी की निगरानी आसानी से की जा सकेगी, ठीक, ठीक है। तो ये भी किसने डेवलप किया है? डीआरडीओ ने। इसके अलावा डीआरडीओ ने हाल ही में ध्रुवास्त्र, क्या ध्रुवास्त्र नामक मिसाइल का बालासोर उड़ीसा में सफलतापूर्वक परीक्षण किया है, ठीक है। ध्रुवास्त्र क्या है? जो नाग मिसाइल है उसी का नाम बदलकर ध्रुवास्त्र रखा गया है। इसमें थोड़े चेंजेस किए गए हैं, इसलिए इसका नाम भी बदल दिया गया है। तो ध्रुवास्त्र भी डेवलप की गई है किसके द्वारा? डीआरडीओ के द्वारा, ठीक है। तो ये आज का अपना सेशन था जिसमें अब हमने डिस्कस किया कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, ठीक है। तो इसी तरह पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। मिलेंगे कल एक नए सेशन के साथ में। Thank you.